ओम शांति। बाप दादा मधुबन, आज की मधुर मुरली। तीस सात दो हज़ार चौबीस, मीठे बच्चे, दुख हरता सुख करता एक बाप है, वही तुम्हारे सब दुख दूर करते हैं। मनुष्य किसी के दुख दूर कर नहीं सकते। प्रश्न, विश्व में अशांति का कारण क्या है? शांति स्थापन कैसे होगी? उत्तर, विश्व में अशांति का कारण है अनेकानेक धर्म। कलयुग के अंत में जब अनेकता है तब अशांति है। बाप आकर एक सद्धर्म की स्थापना करते हैं, वहाँ शांति हो जाती है। तुम समझ सकते हो कि इन लक्ष्मी नारायण के राज्य में शांति थी, पवित्र धर्म, पवित्र कर्म था। कल्याणकारी बाप फिर से वह नई दुनिया बना रहे हैं, उसमें अशांति का नाम नहीं। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। रूहानी बाप को ही ज्ञान का सागर कहा जाता है। यह तो बच्चों को समझाया है। बॉम्बे में खास जहाँ मीटिंग करते हैं उसका नाम है भारतीय विद्या भवन। अब विद्या होती है दो प्रकार की। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, अब विद्या किसको कहा जाता है यह तो मनुष्य जानते ही नहीं। यह तो रूहानी विद्या भवन होना चाहिए। विद्या ज्ञान को कहा जाता है। दूसरी पॉइंट, परमपिता परमात्मा ही ज्ञान सागर है। श्री कृष्ण को ज्ञान का सागर नहीं कहेंगे। शिव बाबा की महिमा अलग, श्री कृष्ण की महिमा अलग है। तीसरी पॉइंट, तुम बच्चे जब किसको समझाते हो तो बोलो शिव भगवान वाच। पहले तो यह समझें कि ज्ञान सागर एक ही परमपिता परमात्मा है। चौथी पॉइंट, नेति नेति कह देते हैं, वही जानते नहीं तो भारतवासी जो अभी तमोगुणी हो गए हैं वह कैसे जान सकते। पांचवी पॉइंट, मनुष्य समझते हैं यही स्वर्ग है। कोई मरता है तो भी कहते स्वर्गवासी हुआ। इसमें भी समझते नहीं कि स्वर्ग गया तो जरूर स्वर्ग कोई और है ना। छठवीं पॉइंट, तुम हो पुरुषोत्तम संगम युगी ब्राह्मण, यह बातें और कोई नहीं जानते। सातवीं पॉइंट, तमो प्रधान पत्थर बुद्धि समझते नहीं हैं। जो कुछ बनाते हैं इस पुरानी सृष्टि के विनाश के लिए, विनाश हो तब फिर नई दुनिया की जय जयकार हो। आठवीं पॉइंट।
फर्क तो है नहीं, बाकी चार भुजा वाला आठ भुजा वाला कोई मनुष्य होता नहीं। देवियों आदि को कितनी भुजाएं दे दी है, समझाने में समय लगता है। नवी पॉइंट। बाप कहते हैं मैं हूँ ही गरीब निवाज, मैं आता भी तब हूँ जब भारत गरीब बन जाता है। दसवीं पॉइंट। ये गीता का एपिसोड चल रहा है जिसमें भगवान ने आकर राजयोग सिखलाया है, डबल सिरताज बनाया है। यह लक्ष्मी नारायण भी राजयोग से बने हैं। पुरुषोत्तम संगम युग पर बाप से राजयोग सीखते हैं। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट। राजयोग की पढ़ाई सोर्स ऑफ इनकम है, क्योंकि इससे ही हम राजाओं का राजा बनते हैं। यह रूहानी पढ़ाई रोज पढ़नी और पढ़ानी है। दूसरी पॉइंट, सदा नशा रहे कि हम ब्राह्मण सच्चे मुख वंशावली हैं। हम कलयुगी रात से निकल दिन में आए हैं। यह है कल्याणकारी पुरुषोत्तम युग। इसमें अपना और सर्व का कल्याण करना है। वरदान आज बाबा ने दिया, हर श्रेष्ठ संकल्प को कर्म में लाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव। स्पष्टीकरण, मास्टर सर्वशक्तिमान माना संकल्प और कर्म समान हो। अगर संकल्प बहुत श्रेष्ठ हो और कर्म संकल्प प्रमाण ना हो तो मास्टर सर्वशक्तिमान नहीं कहेंगे। तो चेक करो जो श्रेष्ठ संकल्प करते हो वो कर्म तक आते हैं या नहीं। मास्टर सर्वशक्तिमान की निशानी है कि जो शक्ति जिस समय आवश्यक हो वो शक्ति कार्य में आए। स्थूल और सूक्ष्म सब शक्तियाँ इतना कंट्रोल में हो जो जिस समय जिस शक्ति की आवश्यकता हो उसे काम में लगा सके। स्लोगन आज बाबा ने दिया, ज्ञानी तो आत्मा बच्चों में क्रोध है तो इससे बाप के नाम की ग्लानि होती है। ओम शांति।